नमस्कार गाइस, Bullish Bull Master में आपका स्वागत है। सो बात करेंगे बजट डे के दिन क्या प्लानिंग करनी है, कौन सी स्ट्रेटजी को फॉलो करना है और पिछले जो budget थे वहां पे क्या मार्केट ने रणनीति अपनाई है। तो चलते हैं, पुरानी चीजें देखते हैं। इसके बारे में मैंने वीडियो ऑलरेडी बना दिया था, लेकिन A to Z फिर से समझेंगे। 23 तारीख को बजट डेट इवेंट्स है। इवेंट्स तीन प्रकार के होते हैं, जैसे कि 5 साल में इलेक्शन आता है एक बार, तो वो मेगा इवेंट्स हो गया। तो यहाँ पे मेगा इवेंट्स जो होता है वो इलेक्शन का होता है। मेजर इवेंट्स जो ईयरली, जैसे कि आप कह सकते हो budget साल में एक बार होता है। माइनर इवेंट्स उसे हम बोलते हैं, जैसे कि FIIs data आ गया, क्वार्टरली जो स्टॉक्स के डाटा आते हैं, अदर कुछ डाटा आ गया, कोई न्यूज आ गई। जो budget है वो स्पेशल इसलिए हो गया है, पहले भी budget आया था फरवरी में जो हर साल आता है, लेकिन इलेक्शन ईयर जो होता है ना, जब इलेक्शन होता है तो दो budget आते हैं। एक होता है दिखावे का budget जो आप नॉर्मल budget कह सकते हो, और ये जो budget है वो है मेजर budget कह सकते हो। अब उस दिन पता चलेगा कि भाई क्या हुआ, क्या न्यूज निकल के आ रही है, क्या budget में क्या बताया जा रहा है, तो उसके ऊपर ही मार्केट पूरा मूवमेंट करेगा। पिछले जो सालों में किस तरह, पिछले साल की अगर मैं बात करता हूं, पिछली बार जो budget आया था इलेक्शन के टाइम की बात कर रहा हूं, क्या हुआ था कि सरकार पिछली बार भी बीजेपी की थी, इस बार भी बीजेपी की है। तो सबसे पहले चलते हैं गाइस यहाँ पे आपको दिख रहा है, मैं पहले ये वीडियो बना चुका हूं, आप देखेंगे तो आपको दिख जाएगा। तो गाइस यहाँ पे बजट डे 2024-25, ठीक है, आफ्टर इलेक्शन रिजल्ट मार्केट एक अच्छा मूवमेंट करता है, मार्केट एक ट्रेंड बनाता है और मार्केट कंटिन्यू एक रॉकेट बनता है। आप खुद देख सकते हो यहाँ पे वीक को काउंट करता हूँ तो 14% मार्केट एक रॉकेट बनता है, ऊपर जाता है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हो कंटिन्यू आपको इलेक्शन में बुलिश दिखाई दे रहा है। ओके, कंटिन्यू इलेक्शन दिन की ये अपना जो वीकली कैंडल है, यहाँ पे इलेक्शन डे की आपको ये कैंडल दिखाई दे रही होगी और ये कंटिन्यू मार्केट है, उसके बाद मुड़ के नहीं देखा, कंटिन्यू रॉकेट की तरह बनते हुए ऊपर जा रहा है। आप खुद देख सकते हैं कि मार्केट यहाँ पे पिछले 5 महीनों में 1000 पॉइंट ऊपर नहीं जा पाया, लेकिन यहाँ से 23,000 का डायरेक्ट मार्केट एक महीने के भीतर भीतर मार्केट 1500 पॉइंट और ऊपर चला गया। तो ये बहुत बड़ी बात है। इलेक्शन के लिए वेट कर रहा था कि भाई किसकी सरकार आएगी, सब लोग जो कुछ लोग होल्डिंग कर रहे थे, कुछ लोग वेट कर रहे थे कि इलेक्शन रिजल्ट आने के बाद हम प्लान करेंगे कि सरकार किसकी बनेगी। तो ये सारी चीज़ों का भी गाइस इंपॉर्टेंट होता है। जो इन्वेस्टर होता है वो सोच समझ के फंडिंग मार्केट में लगाता है। तो अगर मैं बात करूं, अगर मैं पिछले इलेक्शन की बात करता हूं तो यहाँ पे पिछले इलेक्शन को भी मार्केट नंबर 1 जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, मार्केट यहाँ पे भी ऑल टाइम हाई पे था। यहाँ पे इलेक्शन डे रिजल्ट डे था, जो मार्केट यहाँ पे देखो गिरावट की है, उस दिन भी रिजल्ट डे के दिन भी मार्केट गिरा, उसके बाद मार्केट यहाँ पे एक ऑल टाइम हाई बनाता है, साइडवेज था। लेकिन जब मैं बात करता हूँ budget डे की, 2019 budget डे मार्केट 11% यहाँ पे गिरा है। ये जो पहली कैंडल आप देख सकते हो, उसके बाद मार्केट कंटिन्यू यहाँ पे रॉकेट की तरह यहाँ पे आया, वो भी 1 मंथ के अंदर एक 11% जो मार्केट एक उछाल मारा है वो कंटिन्यू एक गिरा और उसके बाद फिर वापस मार्केट एक ट्रेंड बनाया है। ओके गाइस, बट अब बात करते हैं करंट ईयर की। करंट ईयर में बहुत कुछ चेंज हो गया है। यहाँ पे आप देखेंगे, पहली बात मार्केट ऊपर कितना गया है, 11%, वीक को मिलाकर के 14% मान सकते हो। मार्केट नंबर इंपॉर्टेंट जो चीज जो मुझे सामने आई है ना guys, number 1 all time high पे तो है, लेकिन जो एक इंपॉर्टेंट चीज कर रहा है कि मार्केट को एक ट्रेंड को फॉलो करना होता है, ट्रेंड को फॉलो करना होता है। यहाँ पे देखो trend line, important trend line दोनों मैंने बना रखी है, यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट है। ये जो मार्केट ट्रेंड को फॉलो करते हुए जा रहा था पहले, लेकिन इलेक्शन के बाद, इलेक्शन के दिन तक ट्रेंड को फॉलो किया, उसके बाद मार्केट एक ऐसा ट्रेंड से बाहर निकला कि भाई रॉकेट ही बना दिया, रॉकेट ही बना दिया। यहां से मार्केट एक अपना पूरा एक अप ट्रेंड सा बना दिया है, मुड़ के नहीं देखा। और बैंक निफ्टी की भी बात करता हूं तो वो भी एक वहीं साइडवेज ही पड़ा है, वो भी budget का वेट कर रहा है, budget का वेट कर रहा है। बात करेंगे किस तरह से हमें ट्रेडिंग की प्लानिंग करनी है इस दिन, सारी चीजें डिस्कशन करेंगे। चलिए चलते हैं अपने मेन टॉपिक पर, चलते हैं चार्ट पे। यह है डेली टाइम फ्रेम का आज के दिन का चार्ट है, ठीक है, इस चीज को ध्यान में रखिएगा। आज के दिन की बात करता हूं तो मार्केट कल जो फ्राइडे का डे था, मार्केट एक रिजेक्शन लेता है, एक बेरिश एनगल्फिंग कैंडल बनाता है, मार्केट एक बेरिश एनगल्फिंग बनाता है और 200 EMA जो एज पर 15 मिनट का ये जो 200 EMA है वहीं पे मार्केट क्लोजिंग करने की कोशिश करता है। तो मंडे को अगर मार्केट के अंदर हो सकता है गाइस, मंडे को भी आपको एक रैली देखने को मिल जाए। जैसे इलेक्शन से पहले आपको एक बड़ा सा गैप अप देखने को मिला था, तो हो सकता है मार्केट मंडे को भी आपको एक रैली दिखा दे। तो मंडे को भी हल्का सा आपको एक्टिव रहना है, किस तरह से प्लान करना है वो बताऊंगा मैं, ठीक है ना, क्योंकि रिजेक्शन लिया है, हो सकता है मंडे को मार्केट डायरेक्ट यहाँ पे आ जाए, डायरेक्ट यहाँ पे आ जाए, ठीक है ना। 24,000 की उम्मीद है कि मार्केट आना है, यहाँ पे रिजेक्शन लेना है, ट्रेंड को टच करेगा और ट्रेंड को टच करते ही ये डायरेक्ट गाइस यहाँ से सीधा अगर 500 पॉइंट गिर जाता है, अगर मंडे को गिर गया तो budget डे के दिन थोड़ा सा और बिग प्रॉफिट का चांस कम रहेगा, तो इस चीज को थोड़ा सा माइंड में रखिएगा। नंबर 2, मार्केट को अभी अपने ट्रेंड को फॉलो करना है। पहले पर प्रॉपर तरीके से गाइस इस ट्रेंड में चल रहा था, इस ट्रेंड में चल रहा था, लेकिन ये अब ट्रेंड में जा ही नहीं पाया। और अगर बड़े टाइम फ्रेम की बात करता हूं तो इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन भैया जी यहाँ पे भी है। जिस दिन मार्केट एक गिरेगा, करेक्शन लेगा, मार्केट गिरेगा, तो मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेगा, यहाँ पे इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेगा। और ये एक मेजर सपोर्ट है और ये मेगा सपोर्ट है। या ये जो नॉर्मल है ना, ये नॉर्मल सपोर्ट है, ये कोई मैटर नहीं करते। यहाँ पे तो हल्का सा प्रॉफिट बुकिंग कह सकते हो। इसका मतलब ये नहीं है कि मार्केट अगर यहाँ पे भी आ जाएगा ना budget के टाइम अगर मार्केट यहाँ पे भी आ गया, अगर 23,000 भी आ गया मार्केट, 24,000 भी आ गया, तो क्रैश का नाम मत लेना कि भैया क्रैश हो गया मार्केट, तो नहीं, ये बेवकूफ़ी कभी मत करना। क्योंकि मार्केट का अभी निफ्टी का ये जो दिख रहा है आपको गैप फिलिंग अभी बाकी पड़ा निफ्टी का, चाहे आज फिल करे चाहे आज फिल करे, लेकिन ये गैप फिलिंग अभी तक नहीं किया है। दिसंबर के बाद जो दिसंबर के जो 4 स्टेट के इलेक्शन थे ना, यहाँ पे आप देख सकते हो, ये गैप फिलिंग करने तक जब तक मार्केट आएगा नहीं, मुझे भाई मज़ा नहीं आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक गैप फिलिंग बाकी पड़ा है निफ्टी का, तो निफ्टी को बोलो कि भाई जल्दी जल्दी गैप फिलिंग कर दे, फिर भले ही तो ऊपर चला जा। तो एक यहाँ तक एक रिजेक्शन आपको देखने को मिल सकता है, बोले तो 20,200 तक का, क्योंकि 20,200 की दौड़ के अंदर 4,000 पॉइंट हो गया है। 4,000 पॉइंट मार्केट गिराने के लिए ना बहुत बड़ी न्यूज़ चाहिए, तभी मार्केट 4,000 पॉइंट यहाँ पे आ सकता है, उससे पहले तो भैया नहीं आएगा। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, बहुत बड़ी मेजर इंपॉर्टेंट न्यूज़ चाहिएगी तभी यहाँ पे सपोर्ट मार्केट आपको देखने को मिलेगा। ओके, वीकली टाइम फ्रेम की बात करता हूँ तो वीकली टाइम फ्रेम के अंदर तो ये जो इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है, इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है वो तो बनी रही है, इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन तो बनी रही है, लेकिन रिसेंटली आफ्टर दिसंबर जो मार्केट एक अपसाइड का जो ट्रेंड बना रहा था, अपसाइड का जो ट्रेंड बना रहा था गाइस, वो मार्केट एक इस ट्रेंड के अंदर ही चल रहा था। इलेक्शन के बाद धड़ाम से बाहर निकला और ट्रेंड से भी बाहर निकल गया। तो कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि मार्केट को इस जोन में आना चाहिए, कम से कम 23,000 तक आपको देखने को मिल सकता है। और इम्पोर्टेंट जो सपोर्ट है वो 24,000 का भी दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे छोटा सा रिजेक्शन देखने को मिल सकता है। ये रिजेक्शन ही बोलूंगा मैं, इसे क्रैश नहीं बोल सकता, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अब हमें प्लान क्या करना है कि भाई हम किस तरह से प्लानिंग करेंगे, क्या करेंगे, कौन सी स्ट्रेटजी को फॉलो करेंगे, अब हमें उस चीज़ पे जाना है, ठीक है ना। ध्यान से समझिएगा गाइस, मार्केट के अंदर आपके पास मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे 3 दिन का इवेंट है। क्योंकि मार्केट क्या करता है, एक दिन पहले ही फॉलो कर देता है, या मार्केट क्या करता है, इवेंट के दिन तो बड़ा बड़ा मूवमेंट करेगा और इवेंट के दूसरे दिन भी अपन उम्मीद लगा सकते हैं कुछ इतनी बड़ी खतरनाक वाली उन्होंने कुछ नियम लगा दिया तो हो सकता है आपके लिए अच्छी बात हो, हो सकता है कुछ गलत कुछ ऐसा हो गया जो मार्केट गिरने पे मार्केट को मजबूर कर दे। वैसे तो पिछली बार भी ऐसा ही हुआ था, मार्केट गिरा था कंटिन्यू, हो सकता है इस बार भी ऐसा हो जाए।
तो आपको ना कंटिन्यू ये रैली यहां तक देखने को मिल सकती है, अच्छे से अच्छे से आपको रैली देखने को मिल सकती है। तो अब आपको करना क्या है, सिंपल यहाँ पे दिख रहा है, वैसे एवरी डे मैं आपके लिए लाइव तो रहूंगा ही, लाइव में रहूंगा, और यहाँ पे टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि टेलीग्राम सपोर्ट तो भाई आपको हर टाइम कर रहा हूँ, क्रूड ऑयल का लेवल्स वगैरह हर एक चीज़ यहाँ पे मिलती है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर सकते हो, ये ओरिजिनल टेलीग्राम है। यहाँ पे सपोर्ट करता हूँ, लाइव में सपोर्ट करूंगा, ठीक है ना। कुछ चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें होती है जो टेलीग्राम पे मुझे अपडेट देना पड़ता है, उसके लिए हर 2-2 मिनट में वीडियो नहीं बना सकते, तो टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, वो आपकी इच्छा, लेकिन टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना कि वहां पे सारी अपडेट आपको मिलती रहती है जो आपको सपोर्ट करेगा अगर आप ट्रेडिंग करने की इच्छा रखते हो तो। बात करेंगे गाइस स्ट्रेटजी, कौन सी स्ट्रेटजी आपको फॉलो करना है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। एवरी डे मार्केट जैसे ओपन होता है वैसे ही ओपन होगा, ठीक है ना। लेकिन मंडे को आपको एक चीज़ ध्यान में देखनी है कि मंडे को अगर मार्केट रिजेक्शन लेता है तो हम मंडे को भी फॉलो करेंगे, ठीक है ना, मंडे को भी फॉलो करेंगे एज अ ट्रेडर की तरह। बात करेंगे इलेक्शन डे की, अगर मंडे को 3 PM, अगर मंडे को 3 बजे अगर मार्केट ने कुछ मूवमेंट दिखाई कि भाई मैं बहुत बड़ा गैप अप हो जाऊंगा, बहुत बड़ा गैप डाउन हो जाऊंगा, अगर गैप अप का अपने को झांसा देता है, गैप अप का झांसा देता है, तो हम रहेंगे रिस्की, हम रहेंगे रिस्की। अगर आप, अगेन बता रहा हूं गाइस, अगर आप हेजिंग का प्लान करते हो, हेजिंग का प्लान करते हो कि भैया मैं तो हेजिंग करूंगा, मेरे में एक तरफा जाने की वो नहीं है कैपेसिटी, तो आप बहुत सही हो। पिछली बार भी यही बोला था, अभी भी यही बोल रहा हूँ। हेजिंग का मतलब ये होता है कि आपके पास मान लो 10K capital है, 10K capital है, आपको लगता है मार्केट भैया गैप डाउन होगा, गैप डाउन होगा, वहां पे अपन 70% अपना कैपिटल यूज कर सकते हैं डाउन की तरफ और 30% अपन अप साइड के लिए। ये 30% जो है ना, ये अगर कहीं गलती से गैप अप हो गया तो ये 30% तुम्हारा ये इसको कवर कर लेगा, इसको कवर कर लेगा, मतलब आपको ये लॉस नहीं होने देगा, नंबर 1। ओके गाइस, मैं रनिंग करते हुए आया हूँ तो मैं अभी ऐसी या फैन ऑन नहीं कर सकता, इसलिए आपको पसीना दिख रहा होगा मेरे फेस पे। ओके, सो अब क्या बात करते हैं अपन, हेजिंग बनानी है 3 बजे के आसपास, अगर मूवमेंट दिखता है गैप अप और गैप डाउन का तो ही बनानी है, अदरवाइज नहीं बनानी है। अगर लगता है कि बड़ा गैप अप होगा तो अपने को अपसाइड के लिए चेंज कर देना है मूवमेंट, ठीक है ना। वैसे मैं आपके साथ रहूंगा कि भाई आप हेजिंग बना सकते हो, क्या कर सकते हो, क्या व्यू है, मार्केट डाटा बुलिश है बेरिश है, वो चीज़ें मैं बता दूंगा। ये हो गई आपकी मंडे की बात, ठीक है ना। 10,000 कैपिटल है और वही हमें यूज़ करना है, ज़्यादा कैपिटल हम गाइस नहीं लगा सकते इसके अंदर, ठीक है। इवेंट्स के अंदर मार्केट पैसा देता भी ज़बरदस्त है और पैसा लेता भी ज़बरदस्त है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, हमेशा इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। नंबर 2 बात करेंगे अपना budget डे के दिन की, budget डे के दिन की, ठीक है ना। माइंड में अभी भी इलेक्शन डे ही चल रहे हैं। budget डे की बात करेंगे, हो सकता है मार्केट में 10 बजे के बाद, मार्केट के अंदर 10 बजे के बाद या फिर मार्केट ओपन होते ही कुछ भी कर सकता है भाई मार्केट को। अब बात करते हैं कि अब हमें प्लान क्या करना है। अगर आप BTST लेके गए हैं, अच्छा गैप अप गैप डाउन होता है तो आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है, नंबर 1। नंबर 2, आप चाहते हो कि भाई मार्केट तो एक रॉकेट बन जाएगा आज या फिर बड़ा सा डाउन की तरह मूवमेंट आएगा, तो अगेन अपन हेजिंग का प्लान करेंगे, अगेन हेजिंग का प्लान करेंगे। याद रखिएगा हेजिंग के अंदर, हेजिंग एक 0 टू हीरो होती है, 0 टू हीरो होती है। कोशिश करना कि नेक्स्ट एक्सपायरी का प्लान ना करो कि भाई ट्यूसडे को एक्सपायरी किसकी है, फिन निफ्टी की है, तो फिन निफ्टी को थोड़ा कम यूज़ करना। आप चाहो तो बैंक निफ्टी या निफ्टी थोड़ा आगे का ही प्लान करना, ताकि आपके पास भले ही प्रॉफिट कम हो लेकिन लॉस बड़ा नहीं होना चाहिए। 0 टू हीरो में सीधा 0 होता है, हीरो आदमी बन गया तो उसकी किस्मत बोलते हैं, ठीक है। नंबर टू यहाँ पे समझ में आ गया, 10 बजे के बाद हमें हेजिंग प्लान करनी है। अगेन ये तो सिंपल है भाई, जिसको कुछ नहीं आता उसके लिए हेजिंग प्लान है। अब जो रियल में ट्रेडिंग कर रहा है, रियल में जो ट्रेडिंग करना चाहता है, मैं लाइव तो रहूँगा आप लोगों के साथ, क्या मूवमेंट करना है, जैसे इलेक्शन के दिन था, पूरे दिन मैं लाइव रहूँगा आपके साथ। बजट डे के दिन क्या न्यूज़ आ रही है, हर चीज़ एक डिस्प्ले पे अपन न्यूज़ भी सुनते रहेंगे। ओके गाइज, तो यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, यहाँ पे आपको एक रियल ट्रेड करेंगे हम लोग, रियल ट्रेड करेंगे। स्कैल्पिंग तो फुल्ली चलेगी चलेगी, क्योंकि मार्केट एक मूवमेंट फुल फास्ट करेगा। रियल ट्रेड करेंगे, जेन्युइन स्टॉप लॉस लगा के। हमारा भी कुछ, जैसे पिछले budget को भी हमने प्लान किया था, अगर आप पिछले budget से भी मेरे साथ जुड़े हुए हो तो आपको पता है हमने लाइव में यहाँ पे प्लान किया था, ठीक है ना। तो इस बार भी अपन सेम एक स्मॉल अमाउंट का प्लान करेंगे और उसको हम अपने ग्रो करने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। बड़ा इवेंट है तो बड़ा पैसा क्यों लगाएं, स्मॉल अमाउंट से बड़ा पैसा कमाओ। तो इस चीज़ को ध्यान रखो, इस चीज़ को ध्यान रखो। अगर करेक्शन आ गया तो गाइस डाउन साइड में जो मार्केट हमें जो देगा, जो पैसा देने वाला है डाउन साइड में, वो एक अल्टीमेट पैसा देता है। मार्केट अप मुश्किल से जाता है, जब गिरता है ना धड़ाम से गिर जाता है। तो यहाँ पे डाउन साइड में अगर मार्केट हल्का सा कुछ, मैं चाहता हूँ कि छोटा सा रिजेक्शन अगर आ जाता है तो मज़ा आ जाता है। जब पिछली बार तो हर बार ऐसा ही हुआ है, रिजेक्शन देखने को मिला है। अगर इस बार भी अगर ये 11% वाला रिजेक्शन आपको देखने को मिलता है तो अच्छी बात है।
ठीक है ना। निफ्टी 23,000 का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, तो दुआ करो कि अगर 23,000 पे आ जाता है तो हमारे रेंज में भी आ जाएगा, प्राइस एक्शन को भी फॉलो हो जाएगा और अपने को पैसा भी मिल जाएगा, ठीक है ना। एवरी डे क्या प्लानिंग करनी है वो तो मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर करता ही रहूँगा, ठीक है ना। घबराने की कोई बात नहीं है, बट एवरेज फंड करके रखना अपने पास, और इतना ही रखना है कि जितना आप मैनेज कर सको। ओवर वो चोड़ में नहीं आना कि अरे यार ये कर लेंगे वो कर लेंगे, ऐसा कुछ नहीं करना है। हमेशा रिस्क मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट को लेके चलना है। फुल्ली educational सपोर्ट कर रहा हूँ मैं आपको, ठीक है ना। This is only educational support, याद रखिएगा। हमेशा रिस्क उतनी ही लो जितनी आपकी कैपेसिटी हो, ओवर रिस्क कभी नहीं लेते हैं। न्यूज़ देख के कभी भी एक तरफा फायर नहीं करते हैं, दोनों तरफा होते हैं। हमेशा हेजिंग बना के चलते हैं, इंश्योरेंस हमेशा बना के चलना चाहिए। ओके गाइज, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा।